एक भोजन है जो करना है, लेकिन एक भोजन वो है जो आपको अच्छा लगता है। लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ऐसा कोई विषय को इतनी इंपॉर्टेंस ना दे दें कि वो आपके सुख में क्या कर दे, होल कर दे कि बस ये नहीं मिला तो गया। अब ये सब आप जीवन में उलट पलट करके देखो जरा क्या है। कौन सी ऐसी चीज है जिसके न मिलने पर व्यक्ति बेचैन हो गया? अपने अपने विषय को पहचाने कि ऐसा विषय जिसके न मिलने पर मेरी मन की प्रसन्नता चली जाती है, मैं शोक में चला जाता हूँ, मैं अब उस विषय के प्रति आधीन नहीं होऊँगा, मैं उस विषय से ऊपर उठकर दिखाऊँगा। खोजो भैया, ये आपको अपनी अपनी दिनचर्या में, अपने अपने जीवन के प्रसंगों में खोजना है। एक दो तो खोजोगे तो, तो दूर भी होगा। कई बार तो वो इतने सारे हैं कि समझ में आता ही नहीं, तो वो बंद है, तो फिर दोष दूर कैसे होगा? अच्छा, दूसरा विचार, एक सिद्धांत ये है, जहाँ से व्यक्ति को सुख मिलता है वहीं से व्यक्ति को दुख मिलता है। ये भी दुख कहीं और से नहीं आता। जो व्यक्ति सुख दे रहा है वही व्यक्ति आपको कालांतर बाद क्या देगा? दुख देगा। लोग बोलते हैं ना, दूसरों से दुख थोड़ी ना आता है, दुख तो अपनों से ही आता है। आप लोग दार्शनिक लोग तो और कहते हैं, थोड़ा बोले और आगे चलिए, जिस वस्तु से सुख आ रहा है, जिस व्यक्ति से सुख आ रहा है, कालांतर बाद वही व्यक्ति ही आपको क्या देने लगता है? दुख देने लगता है। आप लो जी, इतना पर्टिकुलर हो गए, इसीलिए लगता है कि दोहा लिख दिया गया, न काहू से दोस्ती न काहू से बैर। एक भी विषय, अब विषय तो इतने ही होंगे आपके पास, शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध, तो कोई पाँच ही परेशान करते होंगे आपको। ऐसा मिलेगा तब तब नींद आएगी, ये भी क्या हो गई? गुलामी में। भगवान इन चीजों को धीरे धीरे छुड़ा देता है। लो जी, ये भी छुड़ा दिया। नहीं छूटा तो आपके घर में, आप समझिए, आपके व्यक्तित्व में एक चोर तो क्या हो गया है, घुसी गया है। जिस दिन उसने वो चोरी कर ली, उस दिन आप दुखी हो गए। ध्यान रखिए, सावधानी से मैं विषयों के प्रयोग को मना नहीं कर रहा हूँ। आप प्रायोगिक व्याख्या मत करें। मैं किसी भी विषय को छोड़ने की बात भी नहीं कह रहा हूँ। अब ये सब अपने साथ करके देखते रहना चाहिए। मैंने देखा ये सब एक एक स्तर तक मन का खेल है। जब व्यक्ति के पास कुछ नहीं रह जाता तो आपसे बताऊं, एक चादर पे भी व्यक्ति क्या हो जाता है, सो जाता है। वो वही व्यक्ति है जो इतना डिमांडिंग था, आज वो एक चादर पर क्या हो गया, सो गया, खत्म। निद्रा आ रही हो, आप देखो आप कितना उसके साथ आप करोगे, आप ज़्यादा वेट कराओगे तो भाग जाएगी वो। पता है, आप निद्रा को नहीं कह सकते रुको अब मैं बंद करता हूँ, अब टीवी करो, तब तक में तो वो गई। जब वह आए तो आप लेटे हुए मिलना चाहिए, देखो जी, तब जाके वो आपको आशीर्वाद देकर गई आगे, क्योंकि दुनिया भर जाना है अभी तो उसको। मान लीजिए नींद नहीं आ रही, तो मैंने उठाया Facebook और मैं उसमें देखने लगा पिछले क्या क्या डाला मैंने, क्या क्या किया। तो वो देखते देखते जो समय था वो क्या हो गया रात का, और आपको पता उतनी ही वो जो नींद थी वो क्या हो गई। अब पुराने बुजुर्गों को माने तो वो कहते हैं नींद ना भी आए तो आंख बंद करके क्या करे रहो। और ये बात पक्की है कि थोड़ी देर आप आंख बंद करके पड़े रहो तो पता नहीं व्यक्ति को क्या आ गई, पता है नींद आ गई। तो मैं तो आपको एक नींद का बोल रहा हूँ, इसी तरीके से रस के साथ है। ये ना मिला, गाय का दूध ना मिला, मेरे को नहीं आती थी, भगवान ने ऐसा कुछ कर दिया कि अब छोड़ो ही आप, अब लो जी। अच्छा अब आ रही है? हाँ अब आ रही है, पहले तो नहीं आती थी। ये सब का सब जो भ्रम था कहाँ पाल रखा है, मस्तिष्क में। ऐसे ही शब्दों के साथ खेल है। इसलिए एक भी विषय के प्रति आधीन न होइए, पराधीन सपने सुख नहीं। ये साधक को जीतना है। देखो।